Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, तुम्हें ऐसा लगता है ना कि भगवान को क्या ही भोग लगाना, कि सब कुछ उन्होंने ही तो दिया है। लेकिन जिस तरह घर पर एक पिता ही खाने की व्यवस्था करते हैं और घर के सभी सदस्य बिना पिता को खाने के लिए पूछे भोजन ग्रहण करने लगते हैं, और यदि उनमें से एक बच्चे को पिता का स्मरण हो भी आए और वो उठकर उन्हें भोजन अपने पिता के मुख में डालता है, उनको भी आग्रह करता है कि आप भी खाइए, तो आप सोचिए उस पिता को कितनी खुशी मिलेगी, वो उस बच्चे को कितना लाड प्यार करेगा अपने। इसी तरह सब कुछ दिया तो परमात्मा ने ही है, लेकिन अगर भोजन या कुछ खाते हुए ईश्वर को भोग लगाते हैं हम, उनको याद करते हैं, उनको बहुत ही प्रसन्नता होगी आपके लिए कि आपको हर घड़ी उनका स्मरण है, उनका याद है, और फिर वो आपको बहुत ही ज़्यादा लाड दुलार देंगे। तो कभी भी ईश्वर को भोग लगाए बिना कुछ भी ग्रहण मत करना। दिया उन्हीं का है, लेकिन फिर भी उन्हें भोग लगाए बिना कुछ भी ग्रहण मत करना। भगवान को बहुत प्रसन्नता मिलेगी। और हो सके कुछ भी घर में कोई नई चीज़ लाते हो, कुछ भी लाते हो, तो उनको भी वो भी दिखाया करो, उन्हें भी अपने घर का एक हिस्सा मानो। जो तुमने इतने सारे स्वरूप लगा रखे हैं, प्रतिमाएं रखी हैं, इनको सिर्फ प्रतिमा या मूर्ति जान के ही मत आराधिए, उनको भी अपने घर का सदस्य, अपना बड़ा बुजुर्ग मानिए। तो देखना आपके घर में किसी भी चीज़ की वो परमात्मा कभी कमी नहीं होने देंगे। जीवन में हर चीज़ की खुशियाँ तुम्हें मिलेंगी ज़रूर। आजकल मैं देख रहा हूँ तुम दिन रात एक करके बहुत मेहनत कर रहे हो जीवन में आगे बढ़ने के लिए, बिना अपनी सेहत पर ध्यान दिए, बिना अपने खाने पीने पर ध्यान दिए, बिना किसी और पे ध्यान दिए तुम दिन रात मेहनत कर रहे हो। लेकिन क्या ये सही है कि तुम मेहनत इतनी कर रहे हो पैसा कमाने के लिए, सफलता प्राप्त करने के लिए? इतना भी पैसों के पीछे मत भागो कि जो तुम्हारी ज़िंदगी का सुकून है वो ही तुमसे छीन जाए। तुम अपने लिए ही अपने लिए ही समय ना निकाल पाओ। थोड़ा खुद को समय दिया करो। इंसान को हमेशा ऐसा लगता है जीवन भर की पैसा आ जाएगा तो वो खुशी पा लेगा, वो सुखी हो जाएगा। ये सिर्फ भ्रम है। इस भ्रम में मत जियो कि पैसा कमा लोगे तो सुख मिलेगा। दुनिया किसी भी अमीर अमीर व्यक्ति को देख लेना कि वो सुखी है या नहीं है। इस संसार में कोई भी संपूर्णता से खुश नहीं है, पूरी तरह से कोई भी सुखी नहीं है जीवन में, और ना ही उनका मन शांत है। पैसा बाहर की सुख चैन जरूर खरीद लेगा जो बाहरी वस्तुओं में है, लेकिन मन का सुख चैन शांति नहीं। वो सिर्फ आपको आध्यात्मिक राह पर ही मिलता है, ईश्वर की भक्ति और धर्म के रास्ते पर चलने से ही मिलता है।
मन में सेवा, प्रेम रखने से, किसी को कोई हानि न पहुँचाने के भाव से इस रास्ते पर चलने से असली सुख की प्राप्ति होती है, खुशी मिलती है, मन को सुकून मिलता है, जो कि अनमोल है, जो कितने भी पैसों में नहीं खरीदा जाता, कितने भी धन दौलत से नहीं खरीदा जाता। तो याद रखना, कभी भी पैसों के पीछे मत भागिए, अपना भविष्य माना कि आप संवारना चाहते हैं, लेकिन अपना आज को दाव में लगाकर ऐसा करना सही नहीं है। अपने दुखों से यदि मुक्ति पाना चाहते हो, अपने गमों से मुक्ति पाना चाहते हो तो खूब नाम जाप किया करो, ईश्वर की भक्ति में लीन रहा करो। इस कलयुग में सबसे बड़ा साधन और कोई नहीं है, सिर्फ नाम जाप ही है। लेकिन नाम जाप तभी होगा जब आपका मन शांत होगा, और मन शांत तब होगा जब आपका खान पान पवित्र होगा, शुद्ध होगा, आपका व्यवहार आचरण पवित्र होगा, तभी आपसे नाम जाप भी हो पाएगा। जब आपको एक नाम की खुमारी चढ़ जाती है, तब आपको चारों तरफ से सुख की वर्षा होने लगती है। आपको तब कोई भी दुख नहीं सताता। हमेशा खुश रहा करो जीवन में, किसी भी बात से दुखी मत हुआ करो। जीवन में दुखी रहने के तो बहुत सी वजह मिल जाएगी, लेकिन जिसने हर हालातों में मुस्कुराना सीख लिया तो उसे हर परिस्थिति में सब्र करना आ जाएगा और वह कभी भी फिर हार नहीं मान सकता। तुम अब मेरी शरण में हो, मैं तुम्हें कभी भी हारने नहीं दूंगा, मैं तुम्हें कभी भी टूट के बैठने नहीं दूंगा। हमेशा चलते रहना, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है हमेशा। खुश रहो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।